So hello everyone, welcome all of you. Friends, today we are going to analyze a very important issue that is related to Saudi Arabia and Iran reconciliation. आपको पता है कि रिसेंट में china ने एक डील कराई है, किसके बीच में? Saudi Arabia और iran के बीच में। और china जो है, china ने ये डील कराई क्यों है? क्योंकि china के कुछ इंटरेस्ट है middle east रीजन में, वेस्ट एशियन रीजन में। और Saudi Arabia और iran जो दोनों कट्टर दुश्मन माने जाते थे, वो दोनों साथ क्यों आए हैं, इसको भी हम जानेंगे इस पूरे लेक्चर में। और यहाँ पे हम देखेंगे कि इंडिया का पॉलिसी क्या होना चाहिए या फिर इंडिया के सामने क्या मेजर चैलेंजेस है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस टाइप की न्यूज़ आपने देखी होगी कि understanding the China Iran detente, या फिर आपने चाइनीज ब्रोकर डील, ये सब आपने सुना होगा, बहुत सारे न्यूज़पेपर में देखा होगा। तो रियल कहानी क्या है middle east की, वेस्ट एशिया की रियल कहानी क्या है, सबसे पहले उसे देख लेते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे बोर्ड पे मैप दिख रहा होगा और मैप में आपका iran और Saudi Arabia दोनों हाईलाइटेड है। अब मैं आपको बताता हूं पूरी कहानी। ये पूरा जो वेस्ट एशियन रीजन है, जो middle east रीजन है, यहाँ पे क्या है, जो मेजर पावर थी उनका वार जोन रहा है, एक तरीके से वार जोन। इसका मतलब कि जो मेजर पावर है उन्होंने यहाँ पे अलग-अलग जो ग्रुप है उनको सपोर्ट किया है, उनको आपस में लड़ा है। सिंपली आप ये समझ लीजिए, दो सबसे ताकतवर लोग क्या करते हैं, किसी दूसरे लोगों को सपोर्ट करते हैं और उनको आपस में भिड़ाते हैं, डायरेक्टली यहाँ पे लड़ाई नहीं करते। और वो दो ताकतवर लोग कौन हैं? वो थे आपके यूएसए और रशिया। ठीक है, यूएसए और रशिया, यूएसए और रशिया की कंफ्लिक्ट थी। आपको पता ही है कि दो मेजर पावर थी कोल्ड वार एरा की अगर हम बात करें, स्पेशली 1950 से लेके और 1990 तक। ठीक है, इसमें क्या था कि दोनों मेजर पावर एक दूसरे के एंटी थी और दोनों के बीच में लड़ाई थी और ये middle east एक ग्राउंड बन गया उनकी लड़ाई का। ठीक है, और यहां पे इन्होंने दो ब्लॉक डेवलप किए। ठीक है, पहला आपका ये ईरानियन ब्लॉक, ठीक है, iran कंट्री, ठीक है, और इसके साथ में जो है आपका जैसे कि टर्की, दूसरा आपका सीरिया, ये कंट्री क्या थी, ईरानियन ब्लॉक के साइड में थी। तो एक, एक ये ब्लॉक डेवलप हो गया और इसको सपोर्ट कौन कर रहा था, रशिया सपोर्ट कर रहा था। दूसरा आपका Saudi Arabia, ठीक है, तो सऊदी अरेबियन जो ब्लॉक है इसमें कौन-कौन सी कंट्री है, इसमें वहां की कंट्री जैसे यूएई, आपका बहरीन, इजिप्ट। तो ये कंट्री क्या है, ये कंट्री अलाइन हो गई Saudi Arabia के साथ। अब इस सऊदी अरेबियन ब्लॉक को कौन सपोर्ट कर रहा था, इसको सपोर्ट कर रहा था यूएसए, ठीक है। तो ये दो मेजर ब्लॉक थे, इनके बीच में हमेशा राइवलरी थी और ये दोनों मेजर रीजनल पावर है। और दूसरी चीज क्या है, पहला ये तो हमने देखा कि स्ट्रेटेजिक एंगल से हमने देखा, जियोपॉलिटिकली हमने देखा कि क्या लड़ाई है यहाँ पे। दूसरी चीज क्या है कि iran आपका क्या है, ये शिया मेजोरिटी रीजन है, ठीक है। और iran के साथ में जो कंट्रीज है वो जो है आपकी, अगर सीरिया की बात करें या फिर बाकी जो पावर्स है वो आपको शिया मेजोरिटी है। और अगर मैं Saudi Arabia की बात करूं तो ये सुन्नी मेजोरिटी है। तो यहां पे आ गया आपका रिलीजियस एंगल। तो एक तो जियोपॉलिटिकली क्योंकि यूएस और रशिया की राइवलरी थी, उन्होंने अपनी प्रॉक्सी क्रिएट की यहाँ पे, ठीक है। तो दो चीज हो गई, जियोपॉलिटिकल हो गया, दूसरा रिलीजन हो गया। अब हम देखते हैं कि तीसरा क्या है। तीसरा है यहाँ पे जो इनस्टेबिलिटी है पर्टिकुलर कंट्रीज में, ये दोनों क्या करते थे, iran, iran एक ग्रुप को सपोर्ट करता था, Saudi Arabia दूसरे ग्रुप को सपोर्ट करता था। तो इनकी भी जो iran और Saudi Arabia की कंफ्लिक्ट थी वो डायरेक्ट नहीं थी, उन्होंने भी क्या किया हुआ था, अपनी प्रोक्सी को छोड़ा हुआ था और कुछ ग्रुप को सपोर्ट करते थे। जैसे मैं बात करूं यमन की, यमन की अगर मैं बात करूं तो यमन में जो गवर्नमेंट है उसको तो सपोर्ट कर रहा था Saudi Arabia, और जो वहां पे अपोजिशन था या फिर जो ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट के अगेंस्ट लड़ रहा था, जो लोग थे उनको सपोर्ट कौन कर रहा था, आपका iran सपोर्ट कर रहा था। अगर मैं बात करूं सीरिया की, यहां पे सीरिया में गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही थी कौन, आपका iran, और जो अपोजिशन है, जो ग्रुप है जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट लड़ रहे हैं उनको सपोर्ट कर रहा था आपका Saudi Arabia. तो इस टाइप से यहाँ पे एक मेजर जियोपॉलिटिकल कंफ्लिक्ट अगर आप देखेंगे, पूरे के पूरा रीजन जो है एक तरीके से इन सारे लड़ाइयों का हब बन चुका था, ठीक है। बट अब हुआ क्या कि Saudi Arabia और iran को साथ में आना पड़ा। ऐसा क्या रीजन हुआ? तो अगर हम बात करें iran की, iran को आपको पता है कि iran पे वेस्ट कंट्रीज ने जो कि सपोर्टेड बाय यूएसए है, ठीक है, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सैंक्शन लगाए हुए थे क्योंकि iran का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम था वेस्टर्न कंट्री उसके अगेंस्ट थी। 2015 में एक डील हुई थी बट वो डील फेल हो गई थी, ठीक है। तो उसके बाद भी सैंक्शन नहीं हटे, उन सैंक्शन की वजह से iran का क्या हो गया था, कट ऑफ हो गया था ग्लोबल इकोनॉमी से, ठीक है। तो ईरानियन इकोनॉमी जो है वो क्राइसिस के सिचुएशन में है। दूसरा जो iran की करेंसी है वो भी रियाल, वो भी क्राइसिस के सिचुएशन में है, वो करेंसी भी बहुत ज्यादा डेप्रिसिएट हो रही है। तो iran को क्या जरूरत है, iran को अब फंड इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, ठीक है।
दूसरी चीज क्या है कि आपको पता है कि iran में जो अगर डोमेस्टिक स्पेयर की बात करूं तो प्रोटेस्ट हो रहा है स्पेशली वुमेन की फ्रीडम के लिए। आपने देखा होगा कि वहां पे जो वुमेन का ड्रेसिंग जो चॉइस है उनकी, उसके ऊपर अटैक है और वुमेन जो है अपनी फ्रीडम के लिए लड़ाई लड़ रही है। बहुत बड़ा प्रोटेस्ट वहां पे हुआ और अभी भी वो प्रोटेस्ट काबू में नहीं आया है। उसकी वजह से भी जो ईरानियन जो गवर्नमेंट है वो एक टाइप का चैलेंज फेस कर रही है। तो iran के साथ पास पे क्या है, iran के सामने डोमेस्टिक स्पेयर में और आपका इंटरनल स्पेयर, इंटरनेशनल स्पेयर में, एक्सटर्नल स्पेयर में भी चैलेंज है। तो दो मेजर चैलेंज है iran के सामने। अब बात करते हैं Saudi Arabia की। Saudi Arabia के साथ क्या चैलेंज आया? अभी आपने रिसेंट में 2000 अगर 19 की मैं बात करूं तो Saudi Arabia में कुछ जो इनका ऑयल प्रोडक्शन जो हब है वहां पे अटैक हुआ और बोला गया कि iran ने वो अटैक कराया है। तो उस टाइम पे Saudi Arabia को था कि यूएसए उसके साथ साथ आएगा, ठीक है। Saudi Arabia को था कि यूएसए अमेरिका जो है उसका साथ देगा, बट अमेरिका ने Saudi Arabia का साथ नहीं दिया। साथ क्यों नहीं दिया? क्योंकि यूएसए अगर 2015 की बात करें तो यूएसए कहां पे एंगेज है? यूएसए दो रीजन में एंगेज हो गया है। यूएसए एक तो इंडो पैसिफिक रीजन, ठीक है, जहां पे china का इमरजेंस हुआ है और उसकी वजह से ज्यादातर इन्वॉल्वमेंट यूएसए का यहाँ पे है। यहाँ पे आप देख रहे हैं यूएसए कैसे इन्वॉल्व है, क्वाड ग्रुपिंग फॉर्म कर रहा है, किसके साथ में? इंडिया के साथ में, ऑस्ट्रेलिया के साथ में, जापान के साथ में। दूसरा अभी रिसेंट में उसने ओकस ग्रुप फॉर्म किया, ये ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और यूएसए का ग्रुप है, एक मिलिट्री पैक्ट है। तो यूएसए का सारा ध्यान इंडो पैसिफिक पे चला गया, middle east से हटके। दूसरी चीज क्या हुई कि आपको पता है कि जैसे ही रशिया यूक्रेन वॉर हुआ तो मेजर फोकस कहां पे है उसका? रशिया यूक्रेन वॉर पे। तो यूएसए क्या कर रहा है, middle east से यूएसए धीरे धीरे विड्रॉ कर रहा है, ठीक है। तीसरा रीजन क्या है, वो विड्रॉ कर क्यों रहा है? जो इसका सबसे मेन रीजन अगर मैं आपको बताऊं वो इसलिए कर रहा है, यूएसए को पहले Saudi Arabia से इतना क्या लगाव था? लगाव इसलिए था क्योंकि Saudi Arabia oil production country है और बहुत ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करता है। बट अगर आज के टाइम की माने तो हम किधर जा रहे हैं, हम ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, तो क्लीन एनर्जी की तरफ हम जा रहे हैं। और दूसरा यूएसए के पास अपना ही जो ऑयल प्रोडक्शन है वो काफ़ी है, तो डिपेंडेंसी Saudi Arabia पे नहीं है उसकी। और तीसरी चीज़ क्या है कि आपको पता ही है कि यूएसए को बहुत जो चाहे वो इराक वॉर हो, अफगानिस्तान वॉर हो, अलग अलग जगह उसने अपने हाथ डाल रखे थे और वे हाथ जल चुके हैं। अब हाथ जलने का मतलब है कि यूएसए को बहुत ज़्यादा लॉस उठाना पड़ा है और उसका जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट थे middle east में अब उतना नहीं रहा है। बहुत सारे इसके अदर भी रीजन है, चाहे वो पावर की बात करेगा, यूएसए की हेजेमोनी है वो डिक्लाइन हो रही है, बहुत सारे स्कॉलर इस बात को मानते हैं। बट हाँ, ये जरूर है कि डिपेंडेंसी यूएसए की उतनी नहीं रही है अरेबिया की तरफ। तो इस वजह से Saudi Arabia को अब एक न्यू पार्टनर चाहिए और वो पार्टनर कौन है? आपका china. तो ये जो गैप है आपका, जो ये पॉलिटिकल वैक्यूम है, इसको कौन फिल करेगा? इसको china फिल करेगा। और china क्या कहती है? china कहती है आप दोनों एक साथ आ जाइए, आप दोनों हाथ मिला लीजिए, ठीक है। इसीलिए china ने ये डील को ब्रोकर किया है और china ने मध्यस्थता की है। china बीच में आया है कि आप अगर एक साथ आएंगे तो ये रीजन क्या होगा, ये पूरा रीजन स्टेबलाइज हो जाएगा। और जैसे ये रीजन स्टेबलाइज हो जाएगा तो china को क्या मिलेगी? china की एनर्जी सिक्योरिटी। china सबसे ज्यादा अगर वर्ल्ड में देखें तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऑयल इंपोर्टर है, ठीक है, इंपोर्ट करता है सबसे ज्यादा और यहीं से उसका मेजर ऑयल आता है, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब इसको थोड़ा सा हम डिटेल में देख लेते हैं और फिर से रिवीजन कर लेते हैं। तो हुआ क्या है इस डील में, ये डील आपका 2021 से अगर हम बात करें दो साल पहले की, तब से नेगोशिएशन स्टार्ट हो गए थे iran और Saudi Arabia के बीच में। 2021 से नेगोशिएशन स्टार्ट हो गए थे और अब जो ये नेगोशिएशन है अब तक इसका फाइनल ड्राफ्ट नहीं आया है। मैं पहले आपको बता दूं, till now there is no clarity about the negotiation, but जो ऊपर ऊपर से हमें पता चला है कि क्या है और जो सोर्स से पता चला है वो ये है कि iran ने क्या बोला है। iran ने बोला है कि हम ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगे, ऐसी कोई चीज को सपोर्ट नहीं करेंगे जो अटैक करती हो Saudi Arabia पे, ठीक है। जैसे मैंने बात की यमन की या फिर अदर कंट्री की भी बात की। और Saudi Arabia ने क्या बोला है कि Saudi Arabia बोलता है, यहाँ पे एक न्यूज चैनल है जो Iran International, वो क्या करता है, वो एंटी ईरानियन एजेंडा चलाता है। तो Saudi Arabia ने बोला कि हम क्या करेंगे, हम इस पर्टिकुलर जो चैनल है इसको सपोर्ट देना बंद करेंगे, ठीक है। अब तक जो नेगोशिएशन में बात आई है, आगे फाइनल ड्राफ्ट क्या होता है वो आप लोग भी उस पर नजर बनाए रखिए, उसको ट्रैक करिए, ठीक है। हम भी उस पर वीडियो बनाएंगे जब भी आपका फाइनल ड्राफ्ट आएगा। दूसरी चीज, अब जैसे मैंने आपको बताया कि ये हुआ क्यों, तो मैंने आपको ये चीजें एक्सप्लेन की कि नॉर्मलाइजेशन, और एक इसमें सबसे बड़ा फैक्टर है नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशन, ठीक है। देखिए आपको पता होगा अब्राहिम अकॉर्ड आया था आपका कुछ साल पहले। अब्राहिम अकॉर्ड क्या था, जो आपका इजराइल है, यूएई है, यूनाइटेड अरब एमिरेट और तीसरा आपका बहरीन, ये तीनों कंट्री क्या कर रही है, एक दूसरे के साथ diplomatic relation बना रही है, नॉर्मलाइज कर रही है एक दूसरे के साथ रिलेशन, ठीक है। और आ, वो क्यों कर रही है, क्योंकि रिसेंट में आपने देखा होगा middle east एक ग्राउंड बन चुका है, मेजर पावर वहां पे अपनी प्रॉक्सी के थ्रू वॉर करती है, ठीक है। तो जो वहां की कंट्री है वो भी ऊब चुकी है इस चीज से और वो चाहती है कि अब वॉर बहुत हुआ, अब इसको बंद करे और सारी कंट्री नॉर्मलाइज करे रिलेशन। तो अरब कंट्री इजराइल के साथ भी रिलेशन को नॉर्मलाइज कर रही है। तो जब अरब कंट्री इजराइल के साथ करेंगे तो ऑटोमेटिकली उनके आपस में रिलेशन भी अच्छे होंगे। जैसे Saudi Arabia ने अच्छे रिलेशन किए इजराइल के साथ, तो जाहिर सी बात है iran भी अगर उसके साथ अच्छे कर रहे हैं तो iran और Saudi Arabia का ऑटोमेटिकली क्या होगा, रिलेशन अच्छे होंगे। तो ये भी एक मेजर फैक्टर है। जो पूरा एटमोस्फेयर है वो कैसा बना है, वो बना है कि हमें क्या करना है, हमें पीस स्टेब्लिश करना है middle east में, ठीक है। तो ये एक major factor. Withdrawal of USA मैंने आपको बता ही दिया कि यूएसए एंगेज कहाँ पे है। और अगर तीसरी बात करें iran के चैलेंज की, वो भी मैंने आपको बता दिया कि सैंक्शन की वजह से ईरानियन इकोनॉमी क्या है, वो क्राइसिस के स्टेट में है, ठीक है। चाइनीज इंटरेस्ट की बात करते हैं। मैंने आपको पहली चीज बता दी कि आपका china का इंटरेस्ट क्या है। china को अपनी एनर्जी सिक्योरिटी जो है वो स्टेब्लिश करनी है, एनर्जी सिक्योरिटी, ठीक है, क्योंकि china का जो मेजर इंपोर्ट होता है ऑयल का वो middle east रीजन से होता है, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज है कि china जो है अब यहाँ पे एज ए मेजर पावर आ गया है, ठीक है। china क्या कह रहा है, जहां भी यूएसए विड्रॉ होगा वहां पे मैं आ जाऊंगा, ठीक है। अब china सिग्नल दे रहा है वर्ल्ड को कि मैं क्या करने वाला हूं, I am going to replace USA as a hegemon. देखिए ये हेजेमोन वर्ड मैंने दो तीन बार लिया है यहाँ पे। हेजेमोन का मतलब होता है एक ऐसी कंट्री जो कि वर्ल्ड में मेजर, अगर कहीं पे कुछ भी हो रहा है उन सब चीजों को डिसीजन फाइनली उस कंट्री के कंट्रोल में हो, ठीक है, चाहे वो कोई भी इवेंट हो रही है वर्ल्ड में। तो यूएसए एक टाइम पे ऐसी कंट्री थी, अगर वर्ल्ड में कुछ भी हो रहा है कहीं ना कहीं यूएसए का हाथ या पैर मिलेगा आपको। अब वो क्या कर रहा है, china ऐसे ही कर रहा है, ठीक है। तो China is basically trying to replace USA, ठीक है। तो एक तरीके से ये आपका चाइनीज इंटरेस्ट की हम बात करें। अब हम लास्ट में बात कर लेते हैं इंडिया, ठीक है। क्या इंडिया का क्या इंपैक्ट पड़ेगा इस डील का? देखिए पहली चीज है, अगर नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशन होगा between Iran and Saudi Arabia, एक सिंपल जो इंपैक्ट पड़ेगा कि वहां पे स्टेबिलिटी आएगी। और इंडिया भी क्या है, इंडिया की एनर्जी सिक्योरिटी भी डिपेंड करती है उस रीजन पे, क्योंकि इंडिया अपना सत्तर परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो अपना ऑयल है, क्रूड ऑयल, वो इंपोर्ट करता है। कहां से? आपका Middle East West Asian region से, ठीक है। तो ये इंडिया के लिए अच्छी बात है, पहली चीज। दूसरी चीज, डायस्पोरा, इंडिया का अराउंड 11 मिलियन जो लोग हैं वो माइग्रेट होके कहां पे गए हैं, काम के लिए वेस्ट एशियन कंट्रीज में। तो अगर स्टेबिलिटी होगी, लड़ाइयां कम होगी, तो इनकी सिक्योरिटी भी क्या होगी, स्टेब्लिश होगी। तीसरी चीज है टेररिज्म। अगर स्टेबिलिटी आएगी तो आपको पता है कि टेररिज्म से इंडिया को कितना नुकसान झेलना पड़ा है, और पिछले टाइम में अगर वल्नरेबल कंट्रीज की बात करें तो इंडिया भी one of the most vulnerable country है जो टेररिज्म से अफेक्टेड है। तो वहां पे भी क्या होगा, अगर दोनों के रिलेशन नॉर्मल होंगे तो जाहिर सी बात है टेररिज्म भी कम होगा। फिर बात करते हैं डिफेंस पार्टनरशिप की, तो आपको पता है कि इंडिया का स्पेशली इसराइल के साथ में और ओमान जो कंट्री है ओमान के साथ में भी इंडिया का रिलेशन जो है डिफेंस पार्टनरशिप है। तो ठीक है, अगर रीजनल स्टेबिलिटी होती है तो इंडिया के रिलेशन अच्छे होंगे। स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, अब यहां पे आ जाते हैं। अब आपको पता है कि इंडिया की राइवलरी है china के साथ में। अब क्या कर रहे हैं चाइनीज एक, एक मेजर पावर की तरह वेस्ट एशिया में आ गए, जैसे पहले यूएसए थे, तो डिसाइडिंग फैक्टर हो गया अब china. तो क्या इससे इंडिया की जो वेस्ट एशियन पॉलिसी है उस पर इंपैक्ट नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। ठीक है, इंडिया भी क्या कर रही थी, इंडिया भी वहां पे मेजर रोल प्ले करने का ट्राई कर रही थी। इंडिया भी क्या सोच रही थी कि इंडिया आ, आ, क्या बने, एक तरीके से ब्रोकरेज करे आ, किसी डिफरेंट कंट्री जो है उनके रिलेशन को नॉर्मलाइज करने के लिए। बट china सक्सेसफुल हो गया इंडिया से पहले। तो जो इंडिया का जो स्टेटस होगा उस पर्टिकुलर रीजन में उस पर जरूर इंपैक्ट पड़ेगा, नेगेटिवली इंपैक्ट पड़ेगा। ठीक है, अब इंडिया को क्या करना पड़ेगा, इंडिया को अपनी जो वेस्ट एशियन पॉलिसी है उस वेस्ट एशियन पॉलिसी को फिर से एक तरीके से वेस्ट एशियन पॉलिसी को रिफॉर्मुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, इंडिया की जो वेस्ट एशियन पॉलिसी है वो डिपेंड नहीं करनी चाहिए किस पे, किसी भी एक्सटर्नल इंसिडेंट पे। जैसे अभी ये पर्टिकुलर एग्रीमेंट हुआ, नेगोशिएशन हुआ, तो इंडिया फिर से कुछ ना कुछ रिफॉर्म करेगा। फिर पहले आपने देखा जब कंट्री के बीच में रिलेशन खराब होते हैं फिर इंडिया को अपनी स्ट्रेटजी को रिफॉर्मुलेट करना पड़ता है। तो मेरा अपना ओपिनियन है कि इंडिया को वेस्ट एशियन पॉलिसी में एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेके आना चाहिए और थोड़ी स्टेबिलिटी लानी चाहिए। ठीक है, अब तक अगर देखा जाए एक क्रिटिसिज्म या लूप होल हमारी वेस्ट एशियन पॉलिसी में है और इसको हम आने वाले टाइम में इसको हम फुलफिल कर लेंगे कि जो गैप है और उसके बाद में हमारी जो वेस्ट एशियन पॉलिसी है वो अच्छी होगी। और गवर्नमेंट ट्राई भी कर रही है, गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं। अभी आपने नाम भी सुना होगा I two U two group है जो, ठीक है, वहाँ पे हम जो ये कंट्रीज हैं इनके साथ में रिलेशन को और अच्छा कर रहे हैं और डिफरेंट अदर डायमेंशन भी देख रहे हैं। इंडिया को क्या करना पड़ेगा, इंडिया को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। एक तो इंडिया को iran के साथ अपने जो रिलेशन है, जो सैंक्शन की वजह से इंडिया ने थोड़ा हेजिटेशन रखी है iran के साथ रिलेशन में, तो उसको इंडिया को क्या करना पड़ेगा, उसको फिर से iran के साथ में रीनेगोशिएशन करना पड़ेगा। फिर I two U two group है, डिफरेंट अदर ग्रुप है, उसके थ्रू अपने रिलेशन डाइवर्सिफाई करने पड़ेंगे। आपकी एनर्जी सिक्योरिटी एक रीजन पे डिपेंड नहीं होनी चाहिए, आपको उस चीज के लिए नए एवेन्यू ढूंढने पड़ेंगे। तो यही सब इस लेक्चर में था। ये एक एडिटोरियल आज द हिंदू में आया था, उसी को हमने एनालाइज किया है, उसके बेसिस पे हमने थोड़ा एक्सटेंशन किया है। जो भी आपके डाउट होंगे, अगर आपको लगे कि कोई ऐसा इशू है मेरे समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट करिए, हम उस पर भी एक वीडियो बनाएंगे या फिर जो जिस भी टाइप से हम रिजोल्व कर पाए। ठीक है, okay, thank you, thank you so much.